हेलो बच्चो वेल्कम बैक टो दी डिविजन सीरीज ऑफ मोस्ट इंबॉर्टन फॉर्मला ओफ ससी महारास्टर बोर्ट अलजिब्रा ठीक है अब यहां पर हुआ क्या है अब हम आए है प्रोबाबिटी पर आखरी चाप्टर पर तीन चाप्टर की वीडियो में बना चुका ह सबसे आसान चाप्टर बच्चे कहते हैं है भी आसान ठीक है प्रोबाबिटी में सबसे पहली चीज समझने की क्या है सैंपल स्पेस क्या होता है सैंपल स्पेस कैसे कहते हैं सैंपल स्पेस कहते हैं टोटल पॉसेबल आउटकम को अगर मैंने एक सिक्का उच्छाला तो क्या एगा ग्राबर eller यह मेरा समेटर चाहते हैं सब्सक्राइब निखालना चाहते हैं सबसे एक सम्पलस्पैस याुद रख लो नहीं एक कोईन का सम्पैस क्या होता है काफी आजन है धोएक कौईन में कौईन डोजन में लगती रपिखतें को आप संपलस्पैस को Stage करो नई है को देखा अब यही यही लाइन को दो बाल लिखो उपर नीचे और सिर पहली लाइन में हर जगा तीसरे पर head डाल दो दूसरी लाइन में हर जगा क्या डाल दो तेल दाल दो समझ गया तो इस तरह से तुम्हारे तीन कोईन के sample space हो जाएंगे एक दाई का sample space तो मालूम है 1,2,3,4,5,6 दो टाई का sample space कैसे बनाते हैं मालूब न 1,1,1,2,1,3 वैसे 1,6 तक फिर 2,1 से 2,6 तक 3,1 से 3,6 तक ऐसे जाना है पुरा 6,6 तक total 36 का sample space बनता है बोड़ पर जगा नहीं थी तो इसलिए लिखा नहीं पर बहुत common चीज है पता तो होगी ठीक है यह हो गया है अब इसके अलावा आपको यहाँ पर क्या करना है यह card वाला एक है जो बच्चे नहीं समझ पाते हैं क्या पता क्या हो जाता है हमको तो card वाले में देखो 52 total cards होते हैं 26 red होते हैं 26 black red वाले में जो group होते हैं जिसे suit कहते हैं diamond का heart का होता है black वाले में होता है club और spade का diamond heart club spade में तीन-तीन card special होते हर एक में एक king एक queen और एक jack होता है तो इसमें 3 इसमें 3 इसमें 3 इसमें 3 total कितने हो गए 12 हो गए तो हर 52 card में से 12 card कौन से होते हैं face card होते हैं हर 13 के group में एक king, एक queen, एक jack और एक ace होता है एक का, समझ गए तो इसमें एक का, इसमें एक का इसमें एक का, समझ गए यह, इसके अलाग कोई भी चीज की अगर probability निकालने है तो कैसे निकालने है, event की probability को sample space की probability से divide करना, मतलब event में जितने terms आ रहे है, मतलब 5 चीज है तो 5, sample space में 10 आ रहे तो 10 से divide करना है, probability में आपका answer सही है, यह नि उसको कैसे चेक करेंगे, उसको check करने के लिए basically आपको क्या करना है probability में आपको answer check करने के लिए क्या करना है, हमेशा ध्यान में रखे कि आपका denominator क्या होना चीए, बड़ा और numerator क्या होना चीए, छोटा तो इस तरह से हमने सारे के सारे probability के, सारे important formulas यहाँ पर देख लिए, chapter को revise करने से पहले, जरूर यह सारे के सारे formulas को जरूर देखे